Hey guys, welcome to Agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस आज हम दो नए फ्लावर्स के बारे में जानेंगे, डहेलिया और लिलियम। बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, तो लेट्स स्टार्ट। तो गाइस इससे पहले यहाँ पर आठ वीडियोस आ चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो यहाँ पर Playlist है ऊपर आई बटन में, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। बहुत ही डिस्क्रिप्ट यहाँ पर डिटेल में यहाँ पर पूरे सिलेबस यहाँ पर कवर किया है, लगभग आधा आधे से ज़्यादा कवर हो चुका है सिलेबस। तो आज हम डहेलिया और लिलियम के बारे में जानेंगे और प्रोपेगेशन के बारे में थोड़ा जानेंगे कि कैसे होता है। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप यहाँ पर फोटो देख रहे होंगे तो डहेलिया का यहाँ पर फ्लावर है, बहुत ही खूबसूरत होता होता है यहाँ पर और बहुत ही बड़ा यहाँ पर फ्रेश फ्लावर्स होता है अलग अलग कलर के। आगे हम देखेंगे फ़ोटोज़ में बहुत अच्छा होता है। यहाँ पर लिलियम की फ़ोटो यहाँ पर राइट में है। तो लेट्स स्टार्ट। तो डहेलिया के बारे में देखते हैं। डहेलिया यहाँ पर जिसे किंग ऑफ फ्लावर्स कहते हैं, यहाँ पर king of flowers. Guys confuse मत करिएगा, किंग ऑफ फ्लावर्स यहाँ पर रोज़ नहीं होता है, डहेलिया को बोला जाता है किंग ऑफ फ्लावर्स। और डहेलिया का जो बॉटनिकल नेम है वो है Dahlia variabilis. It belong to Asteraceae, यहाँ पर फैमिलीज की एस्टेरियसी है और नेटिव है यहाँ पर मैक्सिको के। डहेलिया यहाँ पर डेसिडियस होता है, ट्यूबरोज रूटेड हार्डी पेरेनियल्स होता है। पेरेनियल्स यानी कि दो से ज़्यादा साल यहाँ पर एनुअल, एक साल दो साल जो होता है वो बाइनियल और दो से ज़्यादा पेरेनियल। एनुअल यहाँ पर अगर एक साल की बात करें तो पूरा लाइफ साइकिल उनका एक साल में होता है। यहाँ पर पूरा जर्मिनेशन से लेकर यहाँ पर जो लाइफ साइकिल है वो पूरा एक साल में कवर होती है। तो ये है यहाँ पर हार्डी पेरेनियल। कल्टिवेटेड डहेलिया की बात करें तो वो टेट्राप्लॉइड होता है। यहाँ पर टेट्राप्लॉइड यानी कि जिसमें फोर फोर होमोलोगस यहाँ पर क्रोमोसोम होते हैं, ये आपको पता होगा। यहाँ पर जो facultative short day to day neutral plant इसे कहते हैं। डहेलिया यहाँ पर जो फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड हुआ था इंडिया में वो है 1857, ये आपको याद रखना है, 1857 agri horticulture society of India Calcutta में। येलो कलर जो यहाँ पर कलर की बात करें अगर हम, तो यहाँ पर जो फ्लावर है तो जिसमें अगर जो येलो है, येलो कलर रिच है तो वो कैल्कोन्स और ऑरोन्स की वजह से होता है, ये भी आपको याद रखना है। जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है यहाँ पर ट्यूबरोस रूटो डहेलिया का वो है नीदरलैंड। जो कॉमन पॉपुलर डहेलिया है इंडिया में वो जाइंट डेकोरेटिव है, इसकी फ़ोटो यहाँ पर आप देख सकते हैं। जाइंट डेकोरेटिव ये बहुत कॉमन है, आपने कहीं ना कहीं देखा होगा। मैं आपके लिए जूम कर देता हूँ। ये जाइंट डेकोरेटिव है, यहाँ पर ये जो राइट लेफ्ट में ये सारे ही जाइंट डेकोरेटिव कॉमन जो स्पीसीज़ है इंडिया में वो है यहाँ पर। और जो जो national dahlia society of England है वो क्लासीफाइड डहेलिया को यहाँ पर दस ग्रुप में किया है। वो जो दस ग्रुप है वो इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पर। जो प्रिफर्ड फोटो पीरियड है यहाँ पर ट्वेल्व से फोर्टीन आवर्स होता है। फोटो पीरियड यहाँ पर जो जो जितनी लेंथ है चाहिए रहती है टाइम या सनशाइन, तो फोटो पीरियड कहलाता है। यहाँ पर short day plant, long day और डे न्यूट्रल प्लांट होते हैं। डे न्यूट्रल प्लांट हमने पहले कहा था कि ये डहेलिया डे न्यूट्रल प्लांट है और यहाँ पर जो ट्वेल्व से फोर्टीन आवर डे लेंथ इसे चाहिए रहता है। जो कॉमर्शियल प्रोपोगेशन होता है ये इंपॉर्टेंट है गाइस, वो टर्मिनल स्टेम कटिंग के द्वारा होता है डहेलिया का। डहेलिया यहाँ पर प्रोपोगेशन जो सीड, ट्यूबरोस रूट्स और कटिंग। गाइस यहाँ पर देखिए दो डिफरेंट बातें हैं। एक होता है प्रोपोगेशन, एक होता है कॉमर्शियल प्रोपोगेशन। तो प्रोपोगेशन सिंपली आप यहाँ पर किसी भी चीज़ से कर सकते हैं, यहाँ पर बीज से, ट्यूबरल रूट से, कटिंग से। जो कॉमर्शियल प्रोपोगेशन जो बेसिकली होता है वो यहाँ पर सेल के लिए होता है कि आप कॉमर्शियली यहाँ पर अगर बेच रहे हैं तो कॉमर्शियली प्रोपोगेट किससे करें, वो है टर्मिनल स्टेम कटिंग से। तो दो अलग अलग बातें हैं, वो आपको ध्यान रखनी है। जो प्लांटिंग टाइम है वो नॉर्थ इंडिया में यहाँ पर सितंबर से दिसंबर है और साउथ इंडिया में मई जून है। तो यहाँ पर ये हम हमारा भारत। तो नॉर्थ इंडिया में यहाँ पर अगर हम बात करें लगभग ऊपर रीजन में तो सितंबर से दिसंबर है और साउथ इंडिया में यहाँ पर मई से जून में है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट अब बात करते हैं कुछ स्पीसीज़ की। जो ट्री डहेलिया है, यहाँ पर ट्री डहेलिया उसे है डहेलिया इम्पेरियलिस यहाँ पर नाम है, और वाइट होते हैं और रेड टिंट फ्लावर होते हैं। तो ट्री डहेलिया यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है यहाँ पर ट्री डहेलिया वाइट, और जो पिंक है वो फ्लावर है ट्री डहेलिया। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैक्टस डहेलिया। कैक्टस डहेलिया भी यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, कैक्टस डहेलिया राइट में जो फोटो है वो कैक्टस डहेलिया की है। तो कैक्टस डहेलिया जिसे हम कहते हैं डहेलिया जुआरेसी, स्कारलेट फ्लावर्स होते हैं। एंसेस्टर ऑफ डहेलिया जिसे हम बोलते हैं डहेलिया वेरिबिल्स, ऑक्टोप्लॉइड स्पीसीज उससे होती है। जो हाईली वेरिएबल स्पीसीज है वो है डहेलिया कॉकनिया, जो एक और है वो है डहेलिया मर्सिकी, सिंगल रेड फ्लावर्स होते हैं, lilac and yellow flowers. Self incompatibility यहाँ पर जो मेजर प्रॉब्लम है वो ब्रीडिंग में होती है। सेल्फ इनकैपेटिबिलिटी जो आपको पता होगा, यहाँ पर जो पॉलन को प्रोड्यूस ना कर पाना फ्लावर्स में या फिर फर्टिलाइज नहीं कर पाना, यहाँ पर पॉलन को सेम फ्लावर में हो सकता है या फिर डिफरेंट, या फिर या फिर डिफरेंट यहाँ पर डिफरेंट फ्लावर्स हो सकता है। यहाँ पर सेम प्लांट प्लांट सेम होगा पर डिफरेंट फ्लावर्स हो सकता है, हो सकता है। यहाँ पर अगर फ्लावर में अगर पॉलन प्रोड्यूस ना कर पाए तो उसको सेल्फ इनकैपेटिबिलिटी बोलते हैं, वो मेजर प्रॉब्लम है ब्रीडिंग में। यहाँ पर reduce flower to reduce flowers in dahlia, यहाँ पर जी ए थ्री गिबरलिक जो एसिड है वहाँ पर at the rate hundred P P M use किया जाता था। Reduction of plant height, plant की हाइट को रिड्यूस करने के लिए ट्रिपल सी और एम एच यूज़ किया जाता है। ट्रिपल सी अगर हम बात करें तो ये ग्रोथ हार्मोन है जिसका मतलब है क्लोरोकोलिन क्लोराइड, क्लोरोकोलिन क्लोराइड, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं क्लोरोकोलिन क्लोराइड। जो डिसबडिंग है वो डन किया जाता है, यहाँ पर जो किया जाता है वो पी स्टेज में किया जाता है। जो मेजर एयर पॉल्यूटेंट है डहेलिया के लिए वो है sulphur dioxide S O two. Ideal temperature जो है ट्यूबर स्टोरेज के लिए वो है फोर से सेवन डिग्री सेल्सियस, जो कि आपको याद रखना है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं satisfactory method of flower preservation, वो है लेट कटिंग। इंपॉर्टेंट ब्रीडर्स हैं जो यहाँ पर डहेलिया के, वो हैं स्वामी विनयानंद, पी के दास और ए के दे। डेकोरेटिव वेराइटीज़ की बात करें अगर हम, जो कि यहाँ पर डेकोरेटिव पर्पज़ के लिए होती है, वो है Babadia, glory of India, nearest blue, Pranati, Nirmal Chandra, Prabhuji और प्राइम मिनिस्टर। सेक्टोरियल किमारे म्यूटेंट की बात करें तो वो है मनालाई। नेट नेचुरल म्यूटेंट कल्टीवार की बात करें तो वो है Junita. Multiple flower mutant cultivar जो डेवलप्ड है वो है ब्रोंचिद और ब्रूसो। ये इंपॉर्टेंट है गाइस, ये इन्होंने डेवलप किया था थ्रो ट्यूबर इरेडिएशन। जो मेजर डिजीज़ है यहाँ पर वो है powdery mildew, Erysiphe polygyny. Guys question आने के चांसेस हैं एरिसिफी पॉलीगनी, तो यहाँ पर इसको आपको याद रखना है, एरिसिफी पॉलीगनी। नेक्स्ट हम बात करते हैं लिलियम की। तो लिलियम जो बिलोंग करता है वो फैमिली है लिलियसी। मोनोकॉट प्लांट है यहाँ पर, जो यहाँ पर ये विंटर हार्डी स्पीसीज है और ये सनी क्लाइमेट को जनरली प्रेफर करता है। जो मोनोकॉट की अगर हम बात करें गाइस, तो मोनोकॉट सिंपली होता है जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं जिसमें एक एम्ब्रियो होता है या फिर कोटालेडोन, उसे हम बोलते हैं मोनोकॉट। मोनोकॉट जैसे मोनोकॉट होता है, डाइकॉट होता है, वैसे ही होता है। मोनोकॉट हमने सिंपली डायग्राम में देखा होगा मोनोकॉट, और जो डाइकॉट होते हैं वो बेसिकली दो यहाँ पे एम्ब्रियोनिक होते हैं। यहाँ पर जो ससेप्टेबल है यहाँ पर हाई टेम्परेचर के लिए, यहाँ पर थर्टी डिग्री सेल्सियस के अगर ऊपर होगा तो यहाँ पर वो झुलसने के बहुत चांसेस हैं। प्लांट रो ग्रोथ रेगुलेटर जो जो कि प्लांट हाइट के लिए यहाँ पर कंट्रोल किया जाता है वो है एंसमाइडिल और triple C again ethrel. Important species जो होती है यहाँ पर लिलियम ग्रुप के लिए वो है कट फ्लावर प्रोडक्शन के लिए अगर हम बात करें तो एल माटागोन, एल यहाँ पर लिलियम है, और रिफ्लेक्स पेटल लिली के अगर हम बात करें तो लिलियम माटागोन है। टाइगर लिली की बात करें हम तो लिलियम टिग्रिम, ओरिजिन यहाँ पर जापान है। ट्राइप्लॉइड स्पीसीज है गाइस, और यहाँ पर थर्टी सिक्स का क्रोमोसोम नंबर है, ये गाइस आपको याद रखना है। डबल फ्लावर लिलियम की अगर हम बात करें तो वह है लिलियम टिग्रिनम वार फ्लोरी प्लानो। ऑयल यील्डिंग स्पीसीज है यहाँ पर मेडोना लिली। ब्लूमिंग पीरियड की अगर हम बात करें तो डिपेंड करता है वो कौन सी लिली है। एशियाटिक लिली है यहाँ पर अर्ली जून, ओरिएंटल लिली है यहाँ पर जुलाई से सितंबर, और जो टाइगर लिली है वो है सितंबर। रेजिस्टेंस सोर्सेज, जो लिलियम हेनरी है वो रेजिस्टेंट है यहाँ पर फ्यूजेरियम और वायरस के लिए, और लिलियम जो कैनेडियम है वो टॉलरेंट है लो टेम्परेचर के लिए, लो लाइट के लिए, एयर राउंड फ्लावरिंग एबिलिटी। तो अब गाइस क्वेश्चन बनने के चांसेस सीधे सीधे हैं, पूछा जा सकता है यहाँ पर कि कौन सी वैरायटी रेजिस्टेंट है फ्यूजेरियम और वायरस के लिए, और यहाँ पर आपको लिलियम हेनरी करके टिक करके आगे बढ़ना है।
जो लिलियम कॉरिकम है वो रेजिस्टेंट है फ्यूजेरियम विल्ट के लिए। जो मेजर प्रॉब्लम है लिलियम में वो है gamet gametophytic self incompatibility, interspecific incompatibility, long day induced vegetative growth of the plant, I A indole acetic acid promote bulbet formation. जो मेन प्रोपोगेशन होता है गाइज इसका होता है स्टेम बुल्बिस। तीन मेथड है बेसिकली, स्केल से, base of the stem bulbils और स्टेम बुल्बिस। तो यहाँ पर जो स्टेम बुल्बिस है वो सिंपल ही है। यहाँ पर देखिए ये जो लिलियम का प्लांट है, तो ये जो सीड्स आप देखते हैं इसी को यहाँ पर बुल्बिस कहते हैं। अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा गलत होगा तो माफ़ी चाहता हूँ। तो बेसिकली इसके द्वारा यहाँ पर प्रोपोगेशन होता है। तो गाइज़ ये था आज का सेशन, I hope आपको अच्छा लगा होगा। थोड़ा छोटी वीडियो है पर ये जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर सब कुछ मैंने डिस्कस कर दिया है, प्रोपोगेशन से लेकर वैरायटी तक। तो ये था आज का सेशन। गाइस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। Thank you.